इंसान के बोद की क्षमता केवल शब्दों को समझने से कहीं परे है इस समय में बोल रहा हूँ दरसल आपके बोद की क्षमता इन शब्दों से कहीं परे है जो आप सुन रहे हैं लेकिन चूकी आपके मन को ट्रेनिंग मिली है कही हुई चीज को न केवल सुनने की, बल्कि याद करने की और लिख लेने की कुछ लोगों के हाथ में बहुत खुजली हो रही है आपको जो बात काम की लगती है, उसे लिखना जरूरी है लेकिन मनुष्य का बोध इससे कहीं परे तक जाता है कुछ दिन पहले, अभी चार दिन पहले ही, मैं इस देश के एक माने हुए पर्यावरन वैग्यानिक से कुछ विशेओं पर बात कर रहा था और डिनर के दौरान हमने आपस में बहुत सी चीजों पर चर्चा की तो उसने पूछा, सद्गुरु आप कौन सी किताबे पढ़ते हैं मैंने का, मैं एस्ट्रिक्स और डेनिस्ट अमेनिस्स पढ़ता हूँ मुझे और कुछ पढ़ने का मौका ही नहीं मिलता, क्योंकि मैं लगातार सफर में रहता हूँ अगबारी पढ़ लूँ तो बहुत बड़ी बात है फिर आपको ये सारी जानकारी कहां से मिलती है मैंने का, कि मैं आप से उठा रहा हूँ आपने ये सब पढ़ रखा है मैं क्यों फिर ये सब पढ़ूँ मैं उन सब केताबों को नहीं खोलता आप यहां बैठे हैं और मैं इन सभी चीजों को उठा कर बाते कर रहा हूँ लेकिन आपको ये सारे टेक्निकल शब्द कैसे पता चले मैंने कहा, क्या ये आपके दिमाग में मौझूद नहीं है मुझे जब चाहिए, मैं उन्हों उठा सकता हूँ मैं वो सारी बकवास कभी नहीं पढ़ने वाला क्योंकि वैसे भी वो शब्द मेरे लिए कोई माइने नहीं रखते क्योंकि मनुष्य का बोध इससे कहीं परे है इसलिए मैं कहता रहता हूँ कि बस मेरे साथ रहिए, बस मेरे साथ रहिए अगर आप बस यूँ ही मेरे साथ रह सकें तो इसे जानने के आपकी क्षमता मेरे कहे हर एक शब्द को लिख लेने की तुलना में कहीं ज्यादा होगी अगर आप ये सारे शब्द बटोर लेते हैं तो वास्तव में आप कुछ नहीं जान पाएंगे क्या मैं आपको एक राज बताओ एक Oxford Dictionary खरीद लीजे मेरी सारी बाते हैं उसमें पहले से लिखिए आपको बस उसे अरेंज करना है इस तरीके से आपको कुछ हासिल नहीं होगा तो बोध को बढ़ाना जरूरी है क्योंकि आप उसी को जानते हैं जो आपके बोध में होता है बाकी सब बस कहानी और कलपना है है ना? जो आपके बोध में है और आपने अनुभव किया है आप बस उसी को जानते हैं बाकी सब खोखली कहानी है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कहानी कितनी शांदार है ये फिर भी बस एक कहानी है जो आपके जीवन में कोई बदलाव नहीं लाएगी अगर इसे आपके जीवन में कोई बदलाव लाना है तो इसमें अनुभव का एक आयाम होना चाहिए वो तभी होगा जब आपके पास ऐसा भोध होगा आपने विवेक अनन्द के बारे में सुनाए है? वो पहले योगी थे जो अमेरिका आये थे 1893 में और उन दिनों एक लहर सी उठा दी वो योरप भी गए और अमेरिका से वापस लोटते समय वो एक जर्मन फिलोसफर के घर महमान थे डिनर के बाद वो स्टडी रूम में बैट कर आपस में चर्चा करने लगे वहां मेज पर 700 पेज की एक बड़ी से किताब रखी थी विवेक अनन्न ने कहा क्योंकि वो आदमी किताब की बहुत बढ़ाई कर रहा था उन्होंने कहा क्या आप मुझे एक घंटे के लिए किताब दे सकते हैं मैं देखना चाहता हूँ कि इसमें क्या है वो आदमी असने लगा उसने कहा आप एक घंटे में इस किताब को पढ़ने वाले हैं मैं इसे कई हफतों से पढ़ रहा हूँ लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा क्योंकि ये एतनी जटिल है और वैसे भी ये किताब जर्मन भाषा में आपको ये भाषा आती भी नहीं एक घंटे में आप क्या करने वाले हैं विवेका नन्ने का आप किताब दीजिए मैं देख के बताता हूं तो उन्हें वो किताब दे दी गई उन्होंने किताब को अपने दोनों हाथों के बीच में पकड़ा और आखे बंद करके बैठ गए एक घंटे बाद किताब वापस करते वे उन्होंने कहा इसमें कुछ भी खास नहीं है उस आदमी को लगा कि ये तो घंट की हद हो गई आपने किताब को खोला तक नहीं और आप उसके उपर कॉमेंट कर रहे हैं आपको ये भाषा तक नहीं आती वो थोड़ा नाराज सा हो गया कि ये कैसी बकवास है विवेका नन ने कहा आप किताब के बारे में कुछ भी पूछ लीजे मैं आपको बता दूँगा ठीक है, पेज 633 में क्या लिखा है विवेका नन ने एक एक शब्द दोहरा दिया आप बस पन्ने का नंबर बोलिए वो उस पन्ने पर लिखी बातों को शब्द शय बता देंगे फिर उसने पूछा, ऐसा कैसे हो सकता है? आपने किताब खोली तक नहीं ऐसा कैसे हो सकता है? उन्होंने का, इसलिए लोग मुझे विवेकानन्द कहते हैं विवेक यानि बोद उनका नाम नरेंद्र था उनके गुरू उन्हें विवेकानन्द कहते थे क्योंकि उनके बोध की क्षमता ऐसी थी, तो उन्होंने कहा, इसलिए मुझे विवेक आनंद कहते हैं। तो जीवन का बोध, आप सारी चीजों को अपने लॉजिकल माइंड में प्रोसेस नहीं कर सकते, ये इस तरहे काम नहीं करता, क्योंकि तर्क जीवन की बहुत सारी चीजों को नकार देता है, जिनके बिना आप जी नहीं सकते हैं।